हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। तो कैसी चल रही है आपकी प्रिपरेशन? Advance math Trigonometry पढ़ रहे हैं, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन पढ़ पा रहे हैं हम। करिए चलिए, तो देखिए प्रीवियस ईयर क्लास में हमने नाइन नंबर तक तो सॉल्व कर लिया था और टेन नंबर सॉल्व कर रहे थे तो माइक आप जो है डिस्कनेक्ट हो गया था, तो वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो पाई थी। कोई दिक्कत नहीं, आज हम इसको बता देंगे ना आपको। चलिए, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके बाद चलते हैं अपनी Trigonometry की जर्नी को लेके और आगे। हाँ चलिए, तो देखिए इसमें सिंप्लीफाई करना था वन अपॉन कॉस एक्स और बड़े से रूट में आपकी पूरी वैल्यू है, क्या है आपकी cos pi plus x into cos minus x upon sine pi minus x into cos pi by two plus x. चलिए, आपको मैंने प्रीवियस ईयर क्लास में सारा कुछ बताया था कि पाई इज इक्वल टू क्या होता है, pi by two, pi by three, pi by four, pi by five और पाई बाई सिक्स तक। हाँ, बाई हार्ट आपको ये वैल्यू याद होनी चाहिए, अल्टीमेट सबकी वैल्यू मैंने बताई थी। तो अब आपको केवल डायरेक्ट क्वेश्चन करवाएंगे। चलिए, तो क्वेश्चन नोट डाउन कीजिए, क्या लिखा है आपका, one upon one upon cos x. हाँ, और बड़े से रूट में आपका क्या है, देखिए क्या है, किस QUADRANT की बात हो रही है। देखिए ये आपका फर्स्ट QUADRANT में आपके ऑल पॉजिटिव, सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव, हाँ सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव, थर्ड QUADRANT में आपका टेन पॉजिटिव और फोर्थ QUADRANT में आपका कॉस पॉजिटिव, जो कि इससे बहुत ही अच्छे तरीके से हम रूबरू हो चुके हैं। इसके बाद देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है, कॉस पाई। पाई का मतलब क्या होता है मेरे भाई, प्रीवियस ईयर क्लास में हमने बताया था 180, करेक्ट। तो बार बार रिपीट नहीं कराएंगे अब आपको, डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू रख के सॉल्व कराएंगे। तो कॉस 180 प्लस एक्स मतलब थर्ड QUADRANT की बात हो रही है, और थर्ड QUADRANT में आपका 10 पॉजिटिव होता है तो कॉस क्या हो जाएगा आपका निगेटिव। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए QUADRANT कंसेप्ट में मैंने आपको दो फार्मूला, दो कंसेप्ट बताए। पहला क्या, ये देखिए कि QUADRANT कौन सा है, इससे आपका निगेटिव या पॉजिटिव का पता चलेगा, करेक्ट। सेकंड आपको क्या याद रखना है, 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन। ऑड मल्टीपल में ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट हो जाएंगे रेशियो, इवन मल्टीपल पे नो चेंज। तो देखिए ये आपका क्या है, थर्ड QUADRANT, और थर्ड QUADRANT में आपका 10 पॉजिटिव होता है तो कॉस क्या हो जाएगा, निगेटिव। इसके बाद 90 का देखिए 180 जो है 90 का भाई क्या है, ये इवन मल्टीपल, और इवन मल्टीपल पे नो चेंज। हाँ तो क्या आ जाएगा, एज इट इज माइनस का कॉस एक्स। इतनी बात समझ में आई। इंटू इंटू क्या आपका कॉस माइनस एक्स, मतलब क्या फोर्थ QUADRANT की बात हो रही है। फोर्थ QUADRANT में आपका कॉस पॉजिटिव होता है, ऑलरेडी कॉस है, और 90 का इवन मल्टीपल है, नो चेंज, तो हो जाएगा as it is cos एक्स अपॉन ये क्या लिखा है? माइनस एक्स लिखा था ना, तो मतलब कॉस माइनस एक्स किस QUADRANT की बात हो रही थी ये भाई? मेरे 360 डिग्री, मतलब कौन से QUADRANT आपका? फोर्थ QUADRANT। समझ में आए ना? बहुत ही बेहतरीन। तो इसीलिए प्रीवियस ईयर क्लास को आपको देखना पड़ेगा। डिनोमिनेटर की वैल्यू को सॉल्व करते हैं ना, क्या है? साइन 180 माइनस एक्स, किस QUADRANT की बात हो रही है? सेकंड QUADRANT में। और ऑलरेडी सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव होता है तो ये पॉजिटिव रह गया। उसके बाद ये क्या है? 180, 180 90 का इवन मल्टीपल है तो नो चेंज, क्या हो जाएगा आपका? साइन एक्स इंटू इंटू क्या है आपका? पाई अपॉन, ये है आपका, देखो ये लिखा है आपका cos pi upon two plus x, और पाई की वैल्यू क्या होती है? 180, 180 का आधा क्या हो जाएगा? 90, तो क्या हो जाएगा आपका ये इस फॉर्मेट में चेंज हो जाएगा ना, कॉस 90 प्लस एक्स। किस QUADRANT की बात हो रही है अब? ये हो रही है मेरे भाई सेकंड QUADRANT की बात, और सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव होता है तो कॉस क्या हो जाएगा? निगेटिव। इसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल या इवन, तो ये भाई ये क्या बन गया? 90, और 90 का ये ऑड मल्टीपल है तो ऑड मल्टीपल में कॉस किसमें चेंज हो जाएगा? अपने कॉम्प्लीमेंट्री साइन एक्स में। चलिए अब इसको करते हैं भाई मेरे सॉल्व। चलिए देखो वन अपॉन कॉस एक्स आपका एज इट इज, और बड़े से रूट में आपका क्या है? बड़े से रूट में आपका देखो माइनस से माइनस आपका कैंसिल, करेक्ट। इसके बाद कॉस इंटू कॉस क्या हो जाएगा? Cos square x upon sine into sine क्या हो जाएगा? साइन स्क्वायर एक्स। तो भाई चलिए एक स्टेप और लिख दे रहे हैं, one upon one upon cos x into, ये स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा ना, देखिए इस स्क्वायर से ये रूट आपका फिनिश, तो क्या बचा? बचा मेरे भाई आपका ये, यहाँ पे देखिए इंटू, इंटू आपका बचा cos x upon sine x. तो देखिए यहाँ से आपका कुछ फिनिश हो रहा है ना, कॉस से कॉस आपका फिनिश हो रहा है। चलिए इसके बाद आपका बचा क्या? बचा आपका वन अपॉन साइन एक्स, और वन अपॉन साइन एक्स किसका रेसिप्रोकल होता है? कॉसेक एक्स का। किसका? कॉसेक एक्स का। ये आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि आपका करेक्ट है। ssc फेज एक्स में आया था, बहुत ही बिंदास अच्छा क्वेश्चन था। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए आपका 11 नंबर, और ये क्वेश्चन आपको भले ही देखने में थोड़ा सा बच्चा नन्ना मुन्ना सा लगे, पर अपने आप में बहुत ही अच्छा लेवल का क्वेश्चन है। चलिए पूछा आपका गया ssc CHSL में, और इस टाइप की कंडीशन प्रीवियस क्लास में हमने सॉल्व करना सीखा था ना। चलिए फिर से इसको नोट डाउन करते हैं। क्या है आपका गिवन है आपका साइन साइन तिहत्तर डिग्री प्लस प्लस है आपका कॉस कॉस एक सौ सैंतीस डिग्री, करेक्ट। तो देखिए हम कुछ नहीं, आपसे एक ही बात बोलते हैं कि बस आप इसको 90 के फॉर्मेट में ब्रेक कीजिए। तो देखिए साइन तिहत्तर तो आपका एज it is हो जाएगा, प्लस प्लस इसको देखिए कॉस कॉस एक सौ सैंतीस को कैसे 90 के फॉर्मेट में कहने का मतलब ये है 90 से डिवाइड कीजिए तो 90 वन जा नाइन्टी, ठीक, एक ही बार में। तो क्या आ जाएगा ये आपका, देखिए एक सौ सैंतीस में से जब आप 90 माइनस करेंगे तो आ जाएगा आपका सैंतालीस डिग्री। और लिखने का फॉर्मेट क्या होता है, देखिए 90 के 90 के एक गुने से, 90 के 90 के एक गुने से, हाँ, सैंतालीस डिग्री, सैंतालीस डिग्री अधिक है। फिर से समझ लेना क्या कहा मैंने, 90 के एक गुने से, 90 के एक गुने से, हाँ, सैंतालीस डिग्री अधिक है मेरे भाई। ये फॉर्मेट होता है सीरीज से लिखने का। चलिए तो क्या हो जाएगा, 90 के, हाँ, 90 के एक गुने से सैंतालीस डिग्री, सैंतालीस डिग्री अधिक है। हाँ चलिए, तो भाई अब इसके बाद आप कैसे लिखेंगे इसको, और देखिए एक बार, साइन, साइन तिहत्तर डिग्री आपका एज it is plus, हाँ प्लस, इसके बाद देखिए कॉस किस QUADRANT की बात हो रही है आपकी, सेकंड QUADRANT, हाँ, क्योंकि 90 से भी ज्यादा कहाँ आ गए सेकंड, और सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव होता है तो कॉस क्या हो जाएगा माइनस का। हाँ दो ही बात को तो ध्यान देना है, QUADRANT और 90 का ऑड या इवन मल्टीपल। सेकंड QUADRANT की वजह से ये माइनस हो गया, और 90 का मेरे भाई 90 का ये क्या है ऑड मल्टीपल, तो कॉस किसमें कन्वर्ट हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री साइन सैंतालीस डिग्री। इसके बाद भाई अगर आप इसको बेसिक से बनाएंगे तो बेसिक से बनाते ही रह जाइए, टाइम की बर्बादी है आपकी, जीवन रेखा आप फिर लंबी बना रहे हैं अपने खुद की, हाँ कठिनाई वाली वो भी। देखिए यहाँ पे आपको क्या एक फार्मूला याद रखना है भाई, ये फार्मूला बन रहा है आपका क्या, sine C minus sine D का। तो आपको सेल्फ मेड फार्मूला लिखाने जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा आपको याद करना है और ट्रिक के माध्यम से आपको याद कराएंगे। क्या फार्मूला लिखाने जा रहे हैं भाई आपको, क्या फार्मूले, हाँ फार्मूला। और आपको बाय हार्ट ये फार्मूले समझो आपने जहन में अभी इसी वक्त, हाँ कहीं पे कोने में दबा के रख लेना है और कभी भी इसको लाइफ में छोड़ना नहीं है जब तक जॉब ना लग जाए। समझ पा रहे हैं ना? हाँ समझ पा रहे हैं ना मेरे भाई क्या कह रहा हूँ मैं? चलो सो करते हैं अब सॉल्व। देखिए sine C minus sine D का फार्मूला क्या हो जाएगा, पहले आपको लिखा रहे हैं क्या, Sine C plus sine D, correct. Second आपको याद रखना है, सेकंड याद रखना है आपको sine C minus sine D का फॉर्मूला, करेक्ट। चलिए क्या होंगे, कैसे होंगे आपको बता रहे हैं। देखिए sine C plus sine D का फॉर्मूला तो क्या होता है, सबसे पहले तो आप लगाइए टू, करेक्ट। देखिए देखिए दो साइन है, चलिए ट्रिक के माध्यम से दो साइन है तो क्या लगाइए आप टू। इसके बाद क्या लिखना है आपको sine, correct, sine C plus D by two, correct, into cos. एक बार साइन आया फिर कहता है आप कॉस दिया तो कॉस, कॉस ये सी है तो माइनस हो जाएगा ना, चलिए तो C minus D by two, correct. चलो sine C minus sine D के फार्मूले में क्या होगा, sine C minus sine D के फार्मूले में क्या होगा, देखिए तो यहाँ पे देखिए माइनस है तो क्या आ जाएगा टू तो होगा, पर यहाँ पे माइनस है तो याद कीजिए यहाँ पे प्लस आया था, हाँ तो माइनस की वजह से यहाँ पे आ जाएगा कॉस। आपको रिलेट करा रहे हैं क्योंकि लंबे समय तक आपको फार्मूला याद रखने हैं। तो क्या हो जाएगा two cos C plus D by two into into sine sine C minus D by two. समझ में आया ना? अब आपका देखो ये वाला फार्मूला यहाँ पे यूज हो रहा है sine C minus sine D का। देखिए sine C minus sine D का फॉर्मेट बन रहा है, चलिए हाँ वही फॉर्मेट बन रहा है। चलिए तो ये वाला जो है आपका फार्मूले में कन्वर्ट होने जा रहा है, इसमें फार्मूला है जो कि आपकी फार्मूला क्या, कौन सा आप अप्लाई करेंगे इसमें, sine C minus sine D का। और ये फार्मूला क्या होता है आपका two cos C minus D by two into sine into sine C minus, ये पहले प्लस होगा फिर उसके बाद माइनस होगा ना, C minus D by two, correct. ये फार्मूला उठा के लाइए और यहाँ पे सॉल्व करते हैं, देखिए क्या हो जाएगा। अब आगे यहाँ पे सॉल्व कीजिए तो two cos two cos C plus D by two, तो एक बार आपको इनको ऐड करना है, तिहत्तर में सैंतालीस ऐड करके हाफ करना है। चलिए लिख दे रहे हैं, into into sine C minus D by two, हाँ तिहत्तर में एक बार ये आपका सी है और ये आपका डी है, करेक्ट, क्योंकि बड़े वाले से ही छोटा वाला तो घटाते हैं, पॉजिटिव वैल्यू आनी चाहिए। हाँ चलिए एक बार इससे आपको घटा देना है तो आपका क्या आ जाएगा, चलिए तो देखो यहाँ से आ जाएगा आपका, देखिए टू कॉस तो आपका एज इट इज हो जाएगा। इसके बाद इसमें इसको जब आप ऐड करेंगे, हाँ तिहत्तर में सैंतालीस आप जब आप ऐड करेंगे उसके बाद जब इसको हाफ करेंगे तो क्या आ जाएगा, आ जाएगा भाई मेरे आपका सिक्सटी। चलो कैसे आएगा वो भी देख लो। इसमें आपको ऐड किया सात तीन दस, कैरी आपका एक, सात चार ग्यारह एक बारह, एक सौ बीस, एक सौ बीस का हाफ कितना होता है भाई, साठ ही तो होता है, तो वही मैंने एक बार में लिख दिया था।
चलिए इंटू साइन आपका एज it is. अब इसको एक बार हाफ करना है, तो देखिए ये क्या हो जाएगा आपका 26, और 26 का हाफ हो जाएगा आपका 13। आप देख लेना 26 का हाफ आ जाएगा आपका 13, करेक्ट। इसके बाद देखिए आपको भी पता है, बच्चा बच्चा भी जानता है क्या करना है, इसको आगे सॉल्व। तो क्या नहीं कर पाएंगे, होमवर्क में दे दें या सॉल्व कर दें? चलो सॉल्व ही करना उचित है। हाँ तो बस आपको भी पता है यहाँ से रखनी है इसकी वैल्यू, तो क्या हो जाएगा आपका टू कॉस, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, कॉस सिक्सटी की वैल्यू साइन की वैल्यू को रिवर्स कर दिया जाए तो कॉस सिक्सटी की कॉस की वैल्यू निकल आती थी ना। चलिए तो क्या हो जाएगा आपका two into two into one by two, correct, into into क्या हो जाएगा आपका साइन, साइन तेरह डिग्री। तो देखिए यहाँ से टू से टू आपका कैंसिल, फाइनल आपका आंसर क्या निकल के आया, तो मेरे भाई फाइनल आपका आंसर निकल के आया साइन तेरह डिग्री। ये आपका होगा, इस फॉर्मेट से आपको करना है इसको सॉल्व। और सीट जब आपकी नेक्स्ट करवाएंगे तब दबा के सीजीएल, ssc CGL के मेंस में क्वेश्चन दबा के इसमें पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर, हाँ पिछले साल। चलिए साइन तेरह डिग्री ऑप्शन नंबर ए जो कि आपका करेक्ट है। ये करने का इसका सिंगल एक मेथड है। चलिए कुछ होते हैं ना क्वेश्चन जो आपके लॉन्ग मेथड से ही जाते हैं, तो इतना भाई इसमें आपको करना ही पड़ेगा। इसका कोई आप पूछेंगे कि शॉर्ट ट्रिक है तो इससे शॉर्ट ट्रिक कोई नहीं है, फार्मूला आपको यूज करना। चलिए इसमें हम आपको दो से तीन फार्मूले दे रहे हैं कंसेप्ट, क्योंकि आपका यहीं पे क्लियर हो जाए। चलो हम आपको खुद आपको दे रहे हैं। हाँ देखिए पहले देखिए आप साइन, साइन सत्तर डिग्री, हाँ साइन सत्तर डिग्री प्लस साइन पचास डिग्री, करेक्ट। ये आपका पहला फार्मूला क्वेश्चन है आपका। और दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ ले, पूछ ही लेते हैं। चलो साइन सत्तर डिग्री माइनस साइन पचास डिग्री। चलिए तो क्या है आपको भी पता है, ऐसे फार्मू ऐसे इक्वेशन जब बने तब आपका कौन सा फार्मूला बेस्ट आपको बताया है, sine C plus D by, हाँ साइन सी और साइन डी, और दूसरा क्या बताया sine C minus sine D. तो देखिए यहाँ पे कौन सा लग रहा है, प्लस है तो sine C plus sine D का फार्मूला यूज करेंगे ना हम। तो फार्मूला भी लिखिए क्या होता है आपका, यहाँ पे आपका यूज हो रहा है sine C minus sine D का फार्मूला, करेक्ट, जो कि आपका क्या होता है, ये होता है आपका टू, हाँ प्लस वाला है ना, प्लस वाला माइनस वाला बाद में दिया है। चलिए बहुत ही माइनस प्लस का बहुत ही फंडा याद रखना है, टू, हाँ इसके बाद।
आपको ट्रिक के माध्यम से याद करना बताया, ठीक है। टू और साइन है ना, टू बार साइन, तो टू साइन प्लस के फंडे में क्या करना है, और इसके बाद C plus D by two, हाँ इंटू इंटू कॉस, एक बार साइन आया फिर कहता है आप कॉस ही आप आ जाइए, तो कॉस ही आएंगे वो भी माइनस के फॉर्म में, हाँ C minus D by two, correct. तो किसको करते हैं सॉल्व, ये क्या है आपका फॉर्मूला, हाँ ये क्या है आपका फॉर्मूला। चलो इसको करते हैं ना सॉल्व। तो देखिए टू साइन आपका as it is, C plus D by two, सत्तर में पचास जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस, एक सौ बीस का आधा होता है साठ, करेक्ट, इंटू इंटू आपका आ जाएगा cos C minus D by two, सत्तर में पचास घटाएंगे आपका आएगा बीस, और बीस का हाफ कितना होता है टेन डिग्री। चलिए आगे इसको और सॉल्व करते हैं। टू साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है root three by two into into cos ten degree. तो देखिए यहाँ से टू से टू आपका कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा root three, root three cos cos ten degree, जो कि आपका करेक्ट आंसर है। इस माध्यम से इसको करना है सॉल्व, समझ में आया ना। चलिए इसको भी करते हैं ना। देखिए आपको एक प्लस का फार्मूला बनाने को दिया था, एक माइनस के फार्मूले के आधार पे दिया। तो देखिए यहाँ पे sine C minus sine D का, तो फार्मूला क्या बनेगा आपका यहाँ पे sine C minus sine sine D का, करेक्ट, जो कि आपका फार्मूला क्या होता है two cos C plus D by two into sine into sine C minus D by two. ये क्या है आपका sine C minus sine D का फॉर्मूला। इसको करते हैं ना सॉल्व। चलो टू कॉस आपका एज it is, इसके बाद देखिए sine C plus D by two, सत्तर में पचास को जोड़ के हाफ कीजिए, सत्तर प्लस पचास कितना हो जाएगा आपका एक सौ बीस, एक सौ बीस का हाफ कितना होता है आपका सिक्सटी डिग्री, हाँ इंटू इंटू क्या है आपका साइन, साइन आपका एज it is, हाँ सेवेंटी में फिफ्टी जब आप लेस करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी का हाफ होता है आपका टेन, करेक्ट। तो देखिए आगे सॉल्व कीजिए, टू इंटू कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है one by two into sine ten degree, correct. Two से टू आपका कट गया तो क्या बचा आपका साइन टेन डिग्री। हालांकि ये तो हमने लग रहा है क्वेश्चन पीछे सॉल्व भी किया था, हाँ इसी फॉर्मेट में तो सॉल्व किया था। चलिए तेरह था, इसमें आ गया आपका टेन डिग्री। तो देखिए इसी आधार पे आपको करना है सॉल्व, तभी आपको मिलेंगे पूरे के पूरे नंबर। समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए आगे चलते हैं, ये आपको फॉर्मूले याद रखने हैं।
अलेवन नंबर तक हो गया था, अब आते हैं ट्वेल्व नंबर। और देखिए ट्वेल्व नंबर जो क्वेश्चन है आपका, हाँ, ये आपका S S C C H S L में पूछा गया क्वेश्चन है। और देखिए इस क्वेश्चन में आपको बहुत ही कुछ देखना, सीखने को कुछ नया मिलेगा, बहुत ही अच्छा और बहुत कुछ मिलेगा इसमें सीखने को। देखिए कैसे करेंगे इसको सॉल्व, हाँ, किस फॉर्मेट में करेंगे इसको सॉल्व। तो देखिए कुछ नहीं मेरे भाई, हाँ, हम्म। तो देखिए ये क्या लिखा है, सबसे पहले तो देखिए फाइंड क्या करना है आपको, फाइंड करना है थीटा की वैल्यू। थीटा की वैल्यू आपको करनी है find. If cos theta is equal to minus का रूट थ्री बाई टू, इनमें से किस सिचुएशन में ये सेटिस्फाई करेगा। तो देखिए पाई अपॉन टू क्या होता है आपका नाइन्टी, नब्बे, और नब्बे का तीन गुना कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर डिग्री, करेक्ट। ये कितना हो जाएगा दो सौ, दो सौ, ऐसे किया ना भाई, देखो ऐसे किया three into one upon pi upon two कितना होता है आपका नाइन्टी, और नाइन नब्बे का तीन बार मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा आपका दो सौ सत्तर डिग्री, करेक्ट। ऐसे ये क्या हो जाएगा पाई अपॉन टू कितना होता है नाइन्टी, और नाइन्टी का फाइव टाइम मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा आपका चार सौ पचास, साढ़े चार सौ। समझ पाए ना, बहुत ही बेहतर। चलिए इसके बाद ये क्या हो जाएगा पाई अपॉन थ्री क्या होता है साठ, और साठ का टू टाइम मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा एक सौ बीस, एक सौ बीस डिग्री। इसके बाद पाई अपॉन थ्री कितना होता है साठ, साठ का फोर टाइम मल्टीप्लाई करें कितना आ जाएगा दो सौ चालीस डिग्री। समझ पाए ना, दो सौ चालीस डिग्री। इतनी बात समझने में कहीं आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। दो सौ चालीस डिग्री, हाँ, और ये आपका है चार सौ पचास, चार सौ पचास दिख रहा है ना, अभी हो रहा था आपका कट, पर आप देख पा रहे हैं अब। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हर एक को उठाइए और यहाँ पे रख के उसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। किस फॉर्मेट में इसको सॉल्व करना है बहुत ही धैर्यपूर्वक आप देखिएगा। उठाते हैं पहले क्वेश्चन को, क्या है आपका टू, हाँ, दो सौ, दो सौ सत्तर डिग्री, करेक्ट, दो सौ सत्तर डिग्री। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, दो सौ सत्तर डिग्री कहा गया ऐसे रिलेट है, cos theta is equal to minus का रूट थ्री बाई टू किसके इक्वल में होगा, किसके इक्वल में होगा, ये बोला गया है। तो देखिए दो सौ सत्तर को उठाते हैं और इसको करने का, सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। दो सौ सत्तर डिग्री, करेक्ट। तो देखिए ये हो जाएगा आपका कॉस, कॉस दो सौ सत्तर डिग्री। इसको 90 के फॉर्मेट में आपको करना है ब्रेक। 90 के फॉर्मेट में इसको करना है ब्रेक। तो देखिए कॉस कॉस 90 के हाँ 90 के दो गुने से हाँ 90 डिग्री अधिक है। लिखने का तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं 90 का तीन गुना, ठीक है। चलिए ऐसे भी लिखिए आप, इजीली आपको सॉल्व करना और समझ में आ जाए इसलिए आपको ऐसे बता रहे हैं, और आपको भी ऐसे सॉल्व करना है। देखिए 90 के दो गुने में से 90 डिग्री अधिक है तो क्या हो जाएगा आपका। देखिए सबसे पहले देखना है QUADRANT कौन सा है, तो QUADRANT है भाई मेरे 90 से भी 90 के दो गुने, तो सेकंड QUADRANT से भी ज़्यादा हो, सेकंड थर्ड QUADRANT, और थर्ड QUADRANT में आपका केवल 10 पॉजिटिव होता है, तो ये हो जाएगा माइनस। इसके बाद कॉस जो है इवन मल्टीपल, इवन मल्टीपल पे नो चेंज, तो आ जाएगा माइनस का कॉस 90 डिग्री, और कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है ना, तो लिख सकते हैं ना यहाँ पे कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। चलिए तो ये वाला तो हुआ नहीं, हाँ तो देखते हैं बी नंबर हो सकता है ये वाला हो, उठाइए, चलो तो बी नंबर को उठाइए और करिए सॉल्व। क्या है आपका 450 डिग्री, हाँ इज इक्वल टू कॉस 450 डिग्री, करेक्ट। तो देखिए हाँ कैसे करना, 90 के मल्टीपल में ब्रेक कीजिए तो क्या हो जाएगा, हाँ क्या हो जाएगा मेरे भाई बताइए। 90 के मल्टीपल में ब्रेक करना है, या मैंने ये भी बताया था आपको जब कभी भी 360 से ज़्यादा हो, जब ये कभी भी वैल्यू 360 से ज़्यादा हो तब कुछ नहीं, 360 से इस पर माइनस कर देना है तो क्या आ जाएगा आपका, जब कभी भी 360 से ज़्यादा हो तब इसको कर देना है माइनस, करेक्ट, तो आ जाएगा आपका 90 डिग्री, करेक्ट, 90 डिग्री। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं कॉस 90 और डिग्री, और कॉस 90 डिग्री की वैल्यू क्या है, चलो आपको वैसे ही बता दे रहे हैं अगर कोई दिक्कत नहीं। चलो क्या है कॉस, कॉस के 90 के फॉर्मेट में तोड़ना है, कॉस के हाँ 90 के तीन गुने से हाँ 90 डिग्री अधिक है। समझ पाया ना, आएगा फाइनली आएगा आंसर वही आपका। किस QUADRANT की बात हो रही है, तो फोर्थ QUADRANT, और फोर्थ QUADRANT में हाँ देखिए ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये करता है आपके QUADRANT को, और थ्री QUADRANT से भी ज्यादा वैल्यू तो क्या पे फोर्थ QUADRANT में, और फोर्थ QUADRANT में आपका टेन पॉजिटिव होता है, तो कॉस क्या करेगा वहां पे निगेटिव। इसके बाद ये 90 का ऑड मल्टीपल है, 90 का ऑड मल्टीपल है ना, चलिए 90 का ऑड मल्टीपल है तो कॉस अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा, कॉस अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होगा तो क्या हो जाएगा साइन, साइन 90, और साइन 90 की वैल्यू क्या होती है, साइन 90 की वैल्यू होती है वन, तो क्या आ जाएगा आपका ये माइनस का वन, करेक्ट। ऐसा ही इसी प्रकार आपको बाई हार्ट दो वैल्यू आपको याद रखनी है, जो कि आपको नोट बना के लिखा दे रहे हैं कि साइन साइन 180 की वैल्यू क्या होगी? और कॉस कॉस 180 की वैल्यू आपको बाई हार्ट याद रखनी है। साइन 180 की वैल्यू होती है ज़ीरो और कॉस 180 की वैल्यू होती है माइनस वन। इसको आप ब्रेक कर सकते हैं नब्बे के एक गुने से नब्बे डिग्री अधिक, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? कॉम्प्लीमेंट्री कॉस 90, कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाएगी? हाँ ज़ीरो। कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाएगी? ज़ीरो। इसी फॉर्मेट में आपको याद करना, ये आपको फार्मूले हैं जो कि आपको याद रखने हैं। समझ में आया ना? चलिए, हाँ 450 तक बात हो गई। इसके बाद आते हैं 120 वाले पे। हाँ 120 वाले पे, तो देखिए 120 degree is equal to cos 120 degree. इसको 90 के फॉर्मेट में ब्रेक कीजिए तो क्या हो जाएगा? कॉस 90 के एक गुने से, हाँ 90 के एक गुने से 30 डिग्री अधिक है, तो क्या हो जाएगा? देखिए सेकंड QUADRANT, हाँ 90 से भी ज़्यादा सेकंड QUADRANT, और सेकंड QUADRANT में आपका कॉस निगेटिव होता है, साइन पॉजिटिव होता है, तो क्या हो जाएगा? माइनस का। और 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, तो 90 का ऑड मल्टीपल है तो कन्वर्ट हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री में साइन, साइन 30, और साइन 30 की वैल्यू क्या होती है? साइन 30 की वैल्यू होती है मेरे भाई, साइन 30 की वैल्यू होती है minus one by two, correct. इसके बाद कौन सा बचा? इसके बाद बचा आपका 240 डिग्री, हाँ 240 डिग्री। तो देखते हैं उसको भी सॉल्व करके 240 डिग्री वाले को। अब बचा आपको 240 डिग्री, हाँ 240 डिग्री। इसको कैसे करेंगे? 240 डिग्री कॉस 240 डिग्री, 90 के फॉर्मेट में ब्रेक कीजिए इसको, तो क्या हो जाएगा? कॉस, कॉस 90 के दो गुने से, हाँ 90 के दो गुने से 60 डिग्री अधिक है। समझ पाया ना? 90 के दो गुने 60 डिग्री अधिक है। किस QUADRANT की बात हो रही है? सेकंड QUADRANT से भी ज्यादा थर्ड QUADRANT में, और थर्ड QUADRANT में आपका 10 पॉजिटिव होता है तो कॉस क्या करेगा वहां पे? निगेटिव। इसके बाद 90 का इवन मल्टीपल है, नो चेंज, तो क्या हो जाएगा? माइनस का कॉस 60 डिग्री, और कॉस 60 की वैल्यू क्या आती है? वन बाई टू। तो भाई यहाँ से क्या निकल के कंक्लूजन आया? कंक्लूजन ये निकल के आया, हाँ कंक्लूजन ये निकल के आया कि ना तो 270 है इसके इक्वल में, ना ही 450 है इसके इक्वल में, ना ही 120 है इसके इक्वल में, ना ही 240 है इसके इक्वल में। तो क्या करें भाई? तो ये सारे क्वेश्चन हो गए आपके, हाँ जो आपके सारे जो आपके क्वेश्चन के एग्जाम्पल दिए गए हैं ना, ये आपके सारे हो गए रॉन्ग। हाँ तो देखिए आपके एग्जामिनर को ये बात सोचनी थी कि वहाँ पे ऑप्शन बनाते समय उसको ध्यान रखना था कि ये वैल्यू किस एंगल पे सेटिस्फाई होगी। तो आपका ये जो आपके सारे ऑप्शन है भाई ना, ये सारे ऑप्शन हो जाएंगे गलत, एग्जामिनर की ही गलती है। हाँ ये हो जाएगा आपका पूरा रॉन्ग।
करेक्ट? उसको ये ध्यान देना था कि ये किसके इक्वल में होगा। तो ये आपके दो डिग्री पे सॉल्व करेगा। हाँ मतलब कि शो करेगा दो डिग्री पे इक्वल होगा। कौन से? कॉस के 150 डिग्री पे, कॉस के 150 डिग्री पे और सेकंड आपका कॉस के 210 डिग्री पे। चलिए, अब आपको प्रूफ कराते हैं इसको। एग्जामिनर ने तो गलती नहीं की हाँ भूल गया होगा कहीं महिला मित्र के चक्कर में बिज़ी होगा तो हाँ कुछ आपने ऑप्शन उसने अलग अलग दे दिए। हाँ कुछ भी रीजन रहा होगा या ध्यान नहीं दिया गया होगा। पर आपको भाई, आप अपने ऊपर कंफ्यूजन मत क्रिएट करना, क्योंकि आपने कंसेप्ट सही पढ़ा, उसके बाद अपने ऑथेंट से आपने सही बिल्कुल गए, आप बिल्कुल सही राह पे गए तो अपने ऊपर डाउट मत करना। करेक्ट? ये यहाँ पे हाँ बाय डिफ़ॉल्ट एग्जामिनर की ही गलती है। अब पता नहीं उसने क्या सोच के दिया था। इसीलिए मैंने सी एच एस एल का आया हुआ क्वेश्चन हमने इसमें आपके जैसा आया था उसी फॉर्मेट में मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया, क्योंकि इसके पीछे का जो कंक्लूजन है, राज है, वो आपको बता तो सके। करेक्ट? चलिए अब आपको कराएँगे इसको प्रूफ कि cos theta is equal to minus का रूट थ्री बाई टू किस एंगल पे सेटिस्फाई होगा। चलो, किस एंगल पे सेटिस्फाई होगा? तो ये मेरे भाई किस एंगल पे सेटिस्फाई होगा? तो ये सेटिस्फाई होगा। चलो इसको करिए पहले कॉपी, हो गई अपनी कॉपी। इसके बाद ये पता है किस एंगल पे सेटिस्फाई होगा? ये होगा कॉस के डेढ़ सौ डिग्री और 210 डिग्री, केवल दो ही एंगल पे सेटिस्फाई होगा। एग्जामिनर को ये बात ध्यान देनी थी, पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं कभी कभी। चलो तो ये भाई मेरे किसके इक्वल में होगा? देखिए एक तो ये कॉस के, हाँ दो ही डिग्री पे ये सेटिस्फाई करेगा क्या? एक तो कॉस के, अच्छे से लिख देते हैं इसको, आप हेडिंग बना के लिख लेना। दो एंगल पे सेटिस्फाई करेगा, एक तो आपके कॉस के, कॉस के डेढ़ सौ डिग्री पे, हाँ, और और कॉस कॉस दो सौ दस डिग्री पे, केवल दो एंगल पे इसकी वैल्यू क्या आएगी? माइनस का रूट थ्री बाई टू। अब देखते हैं दोनों को सॉल्व करते हैं। हालाँकि ये जो आपके आंसर है, हाँ ये ये सब आपके रॉन्ग है, हाँ ये रॉन्ग है, हम आपको अलग से क्रिएट करा के दे रहे हैं। चलिए देखो करते हैं इसको पहले प्रूफ। हाँ प्रूफ भी तो कराना बहुत ही ज़रूरी है ना कि हुआ तो क्यों हुआ, हाँ बाकी ये क्यों गलत हुए वो तो आपको कंक्लूजन समझ में आ गया। अब ये होंगे तो क्यों होंगे वो आपको फाइंड करने जा रहे। पहले उठाते हैं कॉस के एक सौ, हाँ पहले उठाते हैं कॉस 150 डिग्री, तो इसको 90 के फॉर्मेट में करते हैं ब्रेक।
चलो तो कैसे? कॉस तो आपका एज इट इज कॉस नब्बे के नब्बे के एक गुने से हाँ नब्बे के एक गुने से साठ डिग्री साठ डिग्री अधिक है। तो चलिए देखिए, सबसे पहले दो ही बातों को तो ध्यान देना है, QUADRANT कौन सा, इससे प्लस या माइनस का पता चलेगा। इसके बाद इसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल या इवन, ऑड पे वैल्यू अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज, इवन पे नो चेंज। तो देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है, फर्स्ट से भी ज्यादा सेकंड QUADRANT पे, और सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव होता है, कॉस आपका हो जाएगा निगेटिव। इसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल है इवन, तो ये 90 का मेरे भाई ऑड मल्टीपल है, तो ऑड मल्टीपल पे रेशियोस अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो कॉस का कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा साइन 60 डिग्री, और साइन 60 की वैल्यू क्या होती है, माइनस तो आपका एज इट इज, साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। देखिए भाई जो कि आपका सेटिस्फाई हुआ ना, बहुत ही बेहतरीन। सेकंड क्या है आपका, कॉस 220 डिग्री, देखते हैं ये वाला होगा या नहीं। चलिए अब देखते हैं कॉस, कॉस 210 डिग्री। चलिए इसको भी देख ही लेते हैं। देखिए तो क्या 90 के फॉर्मेट में तोड़िए, तो कॉस आपका एज इट इज कॉस 90 के दो गुने से, हाँ 90 के दो गुने से 30 डिग्री, 30 डिग्री अधिक है, ये लिखने का फॉर्मेट होता है। चलो तो देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है, सेकंड QUADRANT से भी ज्यादा, सेकंड QUADRANT से भी ज्यादा थर्ड QUADRANT में, और थर्ड QUADRANT में आपका 10 पॉजिटिव होता है, करेक्ट। जब 10 पॉजिटिव होता है कॉस हो जाएगा माइनस का। इसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल है इवन, तो 90 का इवन मल्टीपल है, इवन मल्टीपल पे कॉम्प्लीमेंट्री में नो चेंज, तो cos as it is 30, और कॉस 30 की वैल्यू क्या होती है, माइनस का, तो आप रहेगा माइनस तो रहेगा ही रूट थ्री बाई टू। देखिए दोनों एंगल पे सेटिस्फाई हो रहा है भाई ना। चलिए तो मैंने बताया ना एग्जामिनर को इस तरह के ऑप्शन ना देके आपको इस फॉर्मेट में आंसर देना था। कैसे, ऐसे देखो, ऐसे देना था उसको। अब उसको गलती सुधारनी थी भाई ना, क्या 100, हाँ तो देखिए पाई, पाई अपॉन टू इंटू पाई अपॉन एक सौ अस्सी, हाँ बताया था ना डिग्री को कन्वर्ट करना किसमें, वो आपको प्रीवियस ईयर क्लास में बताया था, बार बार रिपीट कराना नहीं, देखो यहाँ बताएँगे। चलिए डायरेक्ट आपको बताएँगे। पाई अपॉन एक सौ अस्सी, इसको डिग्री के फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, चलिए डेढ़ सौ डिग्री। तो देखिए क्या हो जाएगा आपका, जीरो से जीरो खत्म। इसके बाद पाँच तिया पंद्रह, पाँच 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 छः तीस, करेक्ट में आई बात। जो देखो ये एग्जामिनर को ऐसे आपको बनानी थी, three pi, three pi by six, ये आपको देना था ऑप्शन में। और सेकंड आपका क्या है, 210, हाँ सेकंड है आपका 210, ये क्या हो जाएगा पाई, पाई अपॉन एक सौ अस्सी इंटू दो सौ दस डिग्री, जीरो से जीरो कैंसिल, तीन से कितनी बार में जाएगा, देखो।
एग्जामिनर को एक तो आपका डेढ़ सौ डिग्री पे ऐसे देना था थ्री पाई बाई सिक्स और देना था 210 डिग्री पे ऐसी वाली वैल्यू बना के। वो कौन सी वैल्यू है देखिए, ज़ीरो से ज़ीरो आपका कैंसिल, इसके बाद ये आपका जाएगा तीन छः अठारह और तीन सते इक्कीस, सेवन पाई अपॉन सिक्स। इस फॉर्मेट में आपके आंसर टिक कराने थे उसको, तो ऐसा देना था। पर यहाँ पे भाई आपने उसने क्या किया, कुछ बिजी होगा बेचारा, तो इस फॉर्मेट में देख लिया जो कि आपके कोई भी मैच नहीं कर रहा। तो साइन के 150 डिग्री और साइन के 210 डिग्री पे वैल्यू क्या होगी, cos is equal to minus root three by two. अब समझ में आया ना? चलिए ये आपके अगर ऑप्शन देते तो हो जाते आपके करेक्ट आंसर, दोनों में से कोई एक होता। चलो चलते हैं नेक्स्ट। हाँ ऑप्शन इसके गलत हैं, इसके ऑप्शन ये वाले रॉन्ग, रॉन्ग ऑप्शन काट दिए इसीलिए। ऑप्शन क्या इस टाइप में आपको उसको बना के देना था। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है भाई आपका तेरह नंबर क्वेश्चन, और तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, cos is equal to minus root three by two, और ये किस पे सेटिस्फाई करेगा आप जानते हैं ना। चलिए cos का cos x is equal to minus का रूट थ्री बाई टू किस किस एंगल पे फाइंड करेगा, हाँ शो करेगा, इक्वल होगा। तो आपने देखा ना, एक तो आपके एक तो आपके डेढ़ सौ डिग्री पे और सेकंड आपका दो सौ दस डिग्री पे, करेक्ट। इसके बाद भाई देख लो उसने बहुत ही खतरनाक तरीके से रेंज भी दे दी है उसने। क्या रेंज ये दी गई है कि जो आपका x है वो 180 डिग्री तो ज़्यादा है, x जो है वो आपका 180 डिग्री से ज़्यादा है। ये इनइक्वालिटी दे दी गई है ना, इनइक्वालिटी दे दी गई है कि देखिए इसको समझाते हैं, पाई ज़्यादा है x से, हाँ, पर देखो x जो x है जो ग्रेटर देन है पाई से, but x less than three pi three pi by two, ये आपकी इनइक्वालिटी दी गई है। चलिए इस इस रेंज को कैसे लिख सकते हैं हम, इस रेंज को हमने आपको बताया था ना कैसे, चलो फिर से बता देते हैं। X जो है आपका 180 डिग्री से तो ज़्यादा है पर x, हाँ देखिए पाई अपॉन टू की वैल्यू क्या होगी 90, और ये क्या हो जाएगा देखो थ्री तो है ही, और पाई अपॉन टू की वैल्यू क्या होती है देखो 180 का हाफ हाफ कितना होगा आपका 90, और 90 का थ्री टाइम मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा आपका सत्ताईस, दो सौ सत्तर डिग्री। बात समझ में आई? चलिए तो उसने इस फॉर्मेट में कहा है कि x जो है आपका, x जो है आपका मेरे भाई, x जो है 180 से तो ग्रेटर देन है, बट बट हाँ x less than है किससे 270 डिग्री से। ये इसकी इनइक्वालिटी दी गई है। समझ में आए ना? चलिए चलो।
तो देखिए, आप जानते हैं सेटिस्फाई करता है cos is equal to minus का रूट थ्री बाई टू किस किस एंगल पे? दो एंगल वो कौन से हैं? 150 और 210 डिग्री। तो देखिए, उसने इनइक्वालिटी दी है कि भाई 180 से 270 के बीच में ही रेंज होनी चाहिए। तो आपका देखिए 150 तो कट हो जाएगा, जो कि 150 आपका 180 270 के बीच के रेंज में नहीं आ रहा तो कौन सा ऑप्शन होगा? 210 डिग्री। 210 डिग्री। समझ में आए ना बात? बहुत ही बढ़िया, चलो। अब करते हैं इसको सॉल्व। इसको करते हैं सॉल्व। तो देखिए क्या है आपका? टू हाँ two cot square x plus plus three three sec sec square x. देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हाँ समझना, पहले क्वेश्चन को देखो, समझना है। क्वेश्चन अगर आप समझ गए तब तो भाई लगा लेंगे, अगर नहीं समझ पाए फिर तो आपकी गड़बड़ी होगी। हाँ फिर तो आपकी गड़बड़ी होगी। तो देखिए x, x को क्या लेना है आपका? एक तो x आपका 150 डिग्री निकल रहा था और x आपका एक 200 x, हाँ 210। तो ये वाला x तो आपका रॉन्ग हो गया क्योंकि ये रेंज में नहीं आ रहा, तो x की वैल्यू क्या लेंगे आप? 210 डिग्री। तो 210 10 डिग्री x की जगह पे पुट कीजिए, ऐसे मान लेना ये आपकी इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट, और put in equation number first x की वैल्यू ऐसे फाइंड करेंगे, बच्चों के तरीके से करते हैं ना ऐसे सॉल्व। चलो अब आपको लिखाएँगे तो नहीं लैंग्वेज, चलो सॉल्व करते हैं ना। तो टू कॉट स्क्वायर आपका एज इट इज, और x की जगह पे मेरे भाई क्या रखना है आपको? 210 डिग्री, हाँ 210 degree plus three sec square आपका एज इट इज, और x की जगह पे क्या पुट करना है? 210 डिग्री। अब आपको भी पता है इसको 90 के फॉर्मेट में करना है ब्रेक, क्या 90 के फॉर्मेट में करना है इसको ब्रेक। तो कैसे करेंगे? देखिए टू कॉट स्क्वायर, हाँ देखिए 90 के 90 के दो गुने से 90 के दो गुने से कितने डिग्री अधिक है? तो भाई मेरे 30 डिग्री अधिक है। समझ पाए ना? चलिए बार बार बेसिक नहीं बताएँगे। चलो सिक्स, हाँ थ्री सेक स्क्वायर आपका एज इट इज, देखिए नब्बे के, हाँ नब्बे के तीन गुने से नब्बे के दो गुने से ना, हाँ दो सौ सत्तर तो ज़्यादा हो जाएगा, तो नब्बे के दो गुने से तीस डिग्री अधिक है। ये लिखने का इसका फॉर्मेट हो गया। करते हैं इसको भाई सॉल्व। तो देखिए आपको प्रीवियस ईयर क्लास में मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताया था, जब रेशियो आपका स्क्वायर में हो तब आपको QUADRANT को ध्यान ही नहीं देखना है।
क्योंकि भाई माइनस का स्क्वायर क्या होगा? प्लस ही की वैल्यू निकलेगी और प्लस का स्क्वायर ऑलरेडी प्लस ही होगा। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, जब आपके रेशियो स्क्वायर में हो तब माइनस प्लस का रोल ही नहीं होता है कुछ। देखो टू आपका एज इट इज, इसके बाद केवल 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन है, इसका ही केवल आपको ध्यान देना है, करेक्ट। तो देखिए टू आपका एज इट इज, देखिए कॉट 90 का क्या है, ये देखिए 180 बन रहा है, 180 जो कि है 90 का इवन मल्टीपल, इवन मल्टीपल पे नो चेंज, तो क्या हो जाएगा two cot, two cot square thirty degree, plus है तो प्लस लगा दीजिए। इसके बाद स्क्वायर है, स्क्वायर है तो रेशियो में जब स्क्वायर है तो माइनस प्लस का ध्यान ही नहीं है, रोल ही नहीं देना इसमें, तो थ्री बस देखना है 90 का ऑड मल्टीपल या इवन, ऑड पे अपने कॉम्प्लीमेंट्री में रेशियो चेंज हो जाते हैं, इवन पे नो चेंज, तो क्या हो जाएगा आपका थ्री, इवन है नो चेंज, तो हो जाएगा three sec square thirty degree. अब आपको ही पता है, बस यहाँ पे इसकी वैल्यू करना है पुट, वैल्यू को करना है पुट, टू आपका as it is into cot thirty की वैल्यू क्या होती है, कॉट थर्टी की वैल्यू होती है one by one by root three का करना है आपको स्क्वायर, करेक्ट। कॉट थर्टी की वैल्यू क्या होती है, सॉरी ये क्या कर दिया मैंने, कॉट टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री और कॉट थर्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी रूट थ्री, रूट थ्री का करना है आपको स्क्वायर, वैल्यू आपको याद रखनी है। इसके बाद थ्री इंटू सेक थर्टी की वैल्यू क्या होती है, सेक थर्टी की वैल्यू क्या होती है two upon two upon root three का करना है आपको यहाँ पे स्क्वायर। तो अब आप आगे इसको सॉल्व नहीं कर सकते ना, क्यों नहीं कर सकते, टू आपका as it is into one root three का स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका थ्री प्लस थ्री आपका as it is into two का स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर और थ्री रूट थ्री का स्क्वायर, देखिए ये रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा थ्री, तो देखिए यहाँ से थ्री से थ्री आपका कैंसिल, ये कितना हो जाएगा आपका, हाँ थ्री टू जा six plus four is equal to ten, जो कि आपका करेक्ट आंसर है टेन, ऑप्शन नंबर ए जो कि आपका करेक्ट है। S S C C H S L का क्वेश्चन था, देखिए कितने इजीली आपका हो गया सॉल्व, कितने इजीली हो गया आपका सॉल्व। इसके बाद आता है अपना हाँ चौदह नंबर क्वेश्चन, देखते हैं क्या है चौदह नंबर क्वेश्चन। दिया गया फाइंड करना है, आपकी एक्स की वैल्यू को करना है फाइंड, हाँ cos x is equal to minus का वन बाई टू, ये आपके दिए गए हैं और इसके किसके इक्वल में होगा, S S C C H S L में आया क्वेश्चन है। चलिए समझ पा रहे हैं ना, देखो ये देखो एग्जामिनर किस आधार पे आपको क्वेश्चन का आंसर पूछना चाह रहा है। अगर उसकी लैंग्वेज आप समझ गए तो बहुत इजीली आपका क्वेश्चन बन जाता है, हाँ बहुत इजीली आपका क्वेश्चन बन जाता है। चलो।
चलो। फाइंड करना है एक्स की वैल्यू हाँ चलिए। तो ये क्या हो जाएगा? पाई अपॉन टू क्या होता है? नब्बे। पाई अपॉन टू क्या होता है? नब्बे। और नब्बे का थ्री टाइम मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा? दो सौ सत्तर डिग्री, करेक्ट? और ये क्या हो जाएगा? देखिए, ये क्या हो जाएगा? पाई अपॉन थ्री क्या होता है? साठ। और साठ का टू टाइम मल्टीप्लाई कराएँगे, कितना हो जाएगा? एक सौ बीस degree is equal to pi upon six क्या होता है? थर्टी डिग्री। और थर्टी का थ्री टाइम मल्टीप्लाई कराएँगे, कितना आ जाएगा? डेढ़ सौ degree. Correct? Is equal to pi upon three क्या होता है? पाई अपॉन थ्री होता है साठ डिग्री। और साठ का फोर टाइम मल्टीप्लाई कराएँगे, कितना आ जाएगा? दो सौ चालीस डिग्री। समझ में आई बात? चलिए। अब आपको क्या इक्वल कराना है कि cos x is equal to minus का वन बाई टू किसके इक्वल में होता है? तो सॉल्व करेंगे। चलिए, पहला ऑप्शन लीजिए। पहला ऑप्शन क्या है आपका? दो सौ सत्तर डिग्री। हाँ दो सौ सत्तर डिग्री। तो देखिए कॉस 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 दो सौ सत्तर को कैसे 90 के मल्टीपल 90 के फॉर्मेट में ब्रेक कीजिए। तो देखिए क्या हो जाएगा आपका? 90 के 90 के दो गुने से हाँ 90 के दो गुने से कहाँ पहुँच गया? 180 से कितना देखो, इसका लिखने का फॉर्मेट भाई एक बार आपको लास्ट टाइम बता दे रहे हैं, चलो 270 है ना, चलिए। 90 के फॉर्मेट में ब्रेक करना है तो देखिए 90 के दो गुने से, हालाँकि तीन बार भी आप कर सकते हैं, पर आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है, सिंपल वे में समझना है, तीन बार में करेंगे डायरेक्ट कट जाएगा। चलो। नब्बे के दो गुने से हाँ नब्बे के दो गुने से नब्बे डिग्री नब्बे डिग्री अधिक है, लिखने का मेथड आपको बताया था ना, चलिए। इसके बाद आगे इसको सॉल्व करिए तो देखिए कॉस जो है सेकंड QUADRANT से भी ज़्यादा थर्ड QUADRANT, और थर्ड QUADRANT में अपना टेन पॉजिटिव होता है, बाकी सारे रेशियोज क्या होते हैं? निगेटिव। तो ये कॉस क्या हो जाएगा? निगेटिव। हाँ इसके बाद देखिए 90 का ऑड मल्टीपल या इवन, 90 का इवन मल्टीपल और इवन मल्टीपल पे रेशियोज नो चेंज, तो कॉस माइनस का कॉस 90 डिग्री, और कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है बताइए? कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो। हाँ जानते ही आप कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाएगी? ज़ीरो। चलिए अभी 270 वाला आपने किया सॉल्व, जो कि आपका ये हो गया रॉन्ग। अब लेते हैं भाई किसको, अब उठाइए आप हाँ। अभी ये हो गया आपका 270 वाली बात। अब आते हैं किस पे? 120 चलो देखते हैं शायद ये हो जाए तो देखिए कॉस कॉस 120 को 90 के फॉर्मेट में चेंज कीजिए तो 90 के 90 के एक गुने से 30 डिग्री अधिक है तो क्या हो जाएगा आपका कॉस? किस QUADRANT में? फर्स्ट QUADRANT से भी ज़्यादा सेकंड QUADRANT, और सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव होता है तो कॉस क्या हो जाएगा? माइनस। इसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल है तो साइन में कन्वर्ट हो जाएगा ना कॉस, तो ये हो जाएगा 30 डिग्री। और साइन 30 की वैल्यू क्या होती है? साइन 30 की वैल्यू होती है माइनस तो आपका एज it is रहेगा, साइन 30 की वैल्यू होती है वन बाई टू। और लो भाई यही आपका सेटिस्फाई हो रहा है, यही आपका सेटिस्फाई हो रहा है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। इसके बाद और भी आगे देखते हैं, शायद और आगे कोई सेटिस्फाई हो, हाँ और भी आगे कोई सेटिस्फाई हो सकता है, वो भी देखते हैं। चलो तो एक और उठाते हैं क्या, अब देखते हैं दो एक सौ पचास डिग्री, एक सौ पचास डिग्री वाला, एक सौ पचास डिग्री वाला इज इक्वल टू, देखिए तो कॉस, कॉस 150 डिग्री, और इसको 90 के फॉर्मेट में ब्रेक कीजिए तो क्या हो जाएगा, 90 के, 90 के एक गुने से, 90 के एक गुने से 60 डिग्री अधिक है, 90 के एक गुने से 60 डिग्री अधिक है, तो क्या हो जाएगा ये, तो हो जाएगा भाई ये देखिए फर्स्ट QUADRANT से भी ज़्यादा सेकंड QUADRANT, और सेकंड QUADRANT में कॉस होता है माइनस का, तो माइनस का, 90 का और मल्टीपल है तो साइन में कन्वर्ट हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री, और साइन 60, हाँ साइन 60, और साइन 60 की वैल्यू क्या होती है, साइन 60 की वैल्यू होती है माइनस तो आपका एज it is, sine 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। ये तो इक्वल में नहीं हुआ, हाँ इस ये तो इक्वल में नहीं है। और क्या बचा, और आपका ये बचा एक और, आपका एक और बचा क्या, 240 डिग्री, हाँ 240 डिग्री। तो देखिए कॉस, कॉस 240 को आपको 90 के फॉर्मेट में ब्रेक कीजिए तो क्या हो जाएगा, 90 के, 90 के दो गुने से, हाँ 90 के दो गुने से 60 डिग्री, 60 डिग्री अधिक है, हाँ 90 के दो गुने से 60 डिग्री अधिक है। चलो तो ये क्या हो जाएगा, कॉस सेकेंड QUADRANT से भी ज़्यादा थर्ड QUADRANT, और थर्ड QUADRANT में आपका 10 पॉजिटिव होता है, बाकी आपके सारे निगेटिव, तो निगेटिव। कॉस का इवन मल्टीपल है, नो चेंज, तो हो जाएगा कॉस 60 डिग्री, और कॉस 60 की वैल्यू क्या होती है, माइनस तो आपका एज it is, cos 60 की वैल्यू होती है वन बाई टू। तो भाई यहाँ पे तो आपका एक्सेप्शनल केस बन गया, हाँ? एक्सेप्शनल केस यानी अपवाद बन गया कि यहाँ पे तो एग्जामिनर कह रहा है कोई एक वैल्यू सही होनी चाहिए, पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दो दो कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, एक तो 120 डिग्री पे भी इक्वल में आ रहा है और एक 240 डिग्री पे भी इक्वल में आ रहा है, मतलब यहाँ पे आपके दो ऑप्शन राइट हो रहे हैं और दो तो आपके रॉन्ग है। कौन कौन सा, 120 डिग्री की वैल्यू भी होती है cos is equal to minus का वन बाई टू, और कॉस और 240 डिग्री भी सेटिस्फाई कर रहा है cos is equal to minus का वन बाई टू। तो यहाँ भी एग्जामिनर गया था कहीं व्यस्त होगा, उसको यहाँ पे इनइक्वालिटी बना के देनी थी ये कि इनइक्वालिटी ये बना के देनी थी कि जो आपका x है, हाँ, जो आपका x है वह 90 से तो ज़्यादा है पर x 180 डिग्री से कम है। ऐसे करके कुछ इनइक्वालिटी बना के देनी थी। तो देखिए 90 से ज़्यादा और 180 के बीच में कौन सा वाला, तब आपका ऑप्शन हो जाता 120। समझ पा रहे हैं ना, इस इनइक्वालिटी को समझ पा रहे हैं ना? चलिए, तो इस टाइप की इनइक्वालिटी बना के देनी थी, तब आपका कौन सा राइट हो जाता 120 डिग्री। हाँ, 120 डिग्री। इसीलिए इसीलिए इस स्लाइड में मैंने डिक्टो आंसर ऐसा ही डिक्टो सेम छाप दिया जैसा आपका एग्जामिनर में दिया गया था, एग्जाम हॉल में जैसा आपका पूछा गया था SSC CHSL का, वैसे ही मैंने यहाँ पे सम हाँ पेस्ट कर दिया, क्योंकि इसका पीछे का लॉजिक आपको समझा पाए ना कि क्यों हुआ ये। तो बात समझ में आई। तो एग्जामिनर को यहाँ पे इनइक्वालिटी बना के देनी थी, तब कौन सा राइट हो जाता है 120 डिग्री, क्योंकि भाई 120 भी सेटिस्फाई हो रहा, 140 डिग्री भी सेटिस्फाई हो रहा है, तो करेक्ट आप नहीं चूज कर पा रहे ना, और दोनों की पॉसिबिलिटी के आधार पे आप एक आंसर करेक्ट कर भी नहीं पा रहे हैं, तो क्या करेंगे, सटीक आंसर देना है आपको। तो हालांकि यहाँ पे आपकी प्रिंटिंग मिस्टेक है, एग्जामिनर की ही गलती है, उसको अगर इनइक्वालिटी बना के देनी थी। फिर कुछ समय बाद बच्चों ने इस पे क्या आवाज उठाई, तब जाके एग्जामिनर ने अपनी गलती को स्वीकार किया। इसके बाद, हाँ, इसके बाद उसने फिर ये देखिए कब आया था, दो सौ, हाँ, दो हजार बीस में, हाँ। फिर उसने अपनी गलती को माना, फिर SSC C H C G L में दिया उसने क्वेश्चन, और 2023 में उसने अपनी गलती को सुधारा और उसी क्वेश्चन को इस फॉर्मेट में दिया उसने। तो उसने ये कहा कि अब उसने अपनी गलती मानी, हाँ, तो देखो cos is equal to minus का वन बाई टू, एक्स जो है लाई कर रहा है, एक्स जो है।